Welcome दोस्तों, हमें एक फ्रेंड ने पूछा था एयर कंडीशनर है दस मिनट के बाद outdoor बंद हो जाता है, एसी जो है दस मिनट चलता है, दस मिनट के बाद बंद हो जाता है, क्या problem हो सकता रहेगा? इस तरह से हमें क्वेश्चन किया गया है। तो इस तरह से अगर क्वेश्चन होता है तो इसका हमें क्लियर नहीं है, compressor बंद हो रहा है या फिर टोटली outdoor ही बंद हो रहा है। बंद होने का reason कई टाइप हो सकते रहेंगे, या तो हमारा टोटली बंद हो जा रहा है, इंडोर outdoor बंद हो रहा है, या फिर compressor बंद हो रहा है, या फिर एसी बंद हो रहा है। अगर हमारा कोई टेक्निकल फ्रेंड है, टेक्नीशियन है, तो उसको इस तरह से चेक करके कंफर्म कर सकता है क्या बंद हो रहा है। फर्स्ट हमें ये चीज मालूम होना चाहिए बंद क्या हो रहा है। टोटल हमारा इंडोर outdoor unit ही बंद हो जा रहा है दस मिनट चल के, या फिर outdoor जो है बंद हो जा रहा है टोटली, या फिर compressor बंद हो रहा है। तो इस video में ये सब का डिटेल्स जानेंगे, ये तीनों में क्या क्या बंद हो सकता रहेगा और क्या क्या problem हो सकता रहेगा अगर हमारा टोटल बंद होता है या compressor या outdoor. अगर आपको सबके बारे में मालूम है तो video को स्किप कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो आप पूरा video देखिए, आपको जरूर इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। अगर आपको video अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। आप देख रहे हैं A S R service centre. Service centre में आपका स्वागत है। मैं हूं अमरजीत फ्रॉम उत्तर प्रदेश गोरखपुर से। एयर कंडीशनर यह जो हमारा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल पे वर्क करता है। इलेक्ट्रिकल मीन्स अगर हमारा पावर इसमें जा रहा है दस मिनट के बाद, अगर हमारा main M C B, L C B, switch जो भी लगा हुआ है बंद हो जा रहा है, ट्रिप हो जा रहा है, कट ऑफ हो जा रहा है, तो कंडीशन में इंडोर outdoor टोटल हमारा बंद हो जाएगा। अगर इस तरह से हो रहा है तो, अगर दस मिनट के बाद इस तरह से हो रहा है, टोटली बंद हो रहा है, तो कंडीशन में हमें चेक करना होगा कहीं ना कहीं वायर में शॉर्ट सर्किट हो रहा है। शॉर्ट सर्किट कहाँ से कहाँ से हो सकता रहेगा ये हम समझते हैं। अगर हमारा पांच मिनट के बाद दस मिनट के बाद बंद हो रहा है तो उसमें हमारा चालू किया हमने, इंडोर चल रहा है। फर्स्ट हम चालू करते हैं, स्विच चालू करते हैं तो इंडोर चालू हो जाता है, और इंडोर जो जब चालू हो जाता है तो वहां से पांच मिनट के बाद जो है, तीन मिनट के बाद जो है, अलग अलग डिफॉल्ट से एसी सेटिंग रहता है, तीन या पांच मिनट के बाद जो है सीपी पावर जो है compressor को चालू करने के लिए डिमांड भेजता है, छोड़ता है। जब यहाँ सीपी पावर जब compressor को डिमांड छोड़ेगा, outdoor में जाएगा, अगर compressor में या फिर compressor का जो कम्युनिकेशन वायर रहता है वो शॉर्ट रहेगा, शॉर्ट रहेगा, तो कंडीशन में क्या होगा, पांच मिनट तो हमारे एसी चलेगा चलेगा, जैसे यहाँ से पावर outdoor के लिए जाएगा वो कंडीशन में शॉर्ट सर्किट रहेगा, यानी कि एग्जाम्पल हमारा कम्युनिकेशन वायर शॉर्ट हो सकता रहेगा, तभी भी ट्रिप कर जाएगा मेन ब्रेकर, या फिर यहाँ से पावर हमारा compressor यानी कि outdoor तक जा रहा है, outdoor अगर में जा रहा है तो उसमें हमारा क्या problem हो सकता रहेगा। फर्स्ट में कंडेंसर फैन मोटर लगा रहता है, अगर कंडेंसर फैन मोटर का वाइंडिंग शॉर्ट रहेगा तभी भी problem हो सकता रहेगा, हमारा मेन जो है ब्रेकर ट्रिप कर जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। या फिर compressor का वाइंडिंग खराब हो गया है, शॉर्ट है, ग्राउंड है, वो कंडीशन में इस तरह से हमारा मेन ब्रेकर सर्किट ट्रिप हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो ये हमारा फर्स्ट reason होता है compressor, मोटर या शॉर्ट सर्किट ग्राउंड होना, शॉर्ट होना, आपस में फेस न्यूट्रल शॉर्ट होना या अर्थिंग से शॉर्ट होना, तभी हमारा मेन एल सी बी या एम सी बी जो भी कटआउट रहता है वहां से ट्रिप होता है, बंद होता है या फ्यूज उड़ जाता है। अगर ये सब सही है, इस तरह से नहीं इफेक्ट देखने को मिल रहा है, सिर्फ हमारा जो है इंडोर चल रहा है, पांच या दस मिनट के बाद हमारा outdoor जो है सिर्फ outdoor ही बंद हो जाता है, यानी कि स्टार्ट हुआ स्टार्ट हुआ या सीपी पावर outdoor में गया, फिर चार पांच पांच मिनट के बाद दस मिनट के बाद अगेन जो है सिर्फ outdoor ही टोटली हमारा बंद हो जा रहा है। तो कंडीशन में हम जो इंडोर का जो रहता है सेंसर चेक करेंगे, टेम्परेचर सेंसर कितना डिफॉल्ट सेट किया हुआ है। अगर हमारा ये ऑटो मोड पर है या फिर एग्जांपल हमारा चौबीस डिग्री टेम्परेचर सेट किया हुआ है, रूम में अगर चौबीस डिग्री टेम्परेचर आ गया तो कंडीशन में बेसिकली जो है बंद हो जाएगा पाँच दस मिनट में, क्योंकि टेम्परेचर जल्दी क्योंकि जो है मेंटेन कर लेता है। ये भी अगर सही है उसके बाद हमारे जो सेंसर चेक कर लेंगे, सेंसर अगर खराब रहेगा तो कंडीशन में क्या होगा, सेंस नहीं कर पाएगा या फिर जल्दी सेंस करके रेजिस्टेंस बढ़ जा रहा है उसका, तो पीसीबी को outdoor सप्लाई छोड़ दे रहा है, कट ऑफ कर दे रहा है, या सेंसर वगैरह पीसीबी सर्किट में देखेंगे लूज हो सकता रहेगा। अगर लूज पॉइंट रहेगा, कनेक्ट रहेगा, तभी भी इस तरह से problem होता है। या फिर रिले देखेंगे, रिले के पीछे जो रहता है उसके सोल्डिंग रहता है, सर्किट रहता है, वो जल जाता है या लूज पॉइंट हो जाता है। वो कंडीशन में क्या होता है, चालू होता है, फिर थोड़ा सा कुछ हिलेगा, बैलेंस होगा, फिर थोड़ा सा वो छोड़ देता है पावर, वहां से नहीं जा पाता है। तो ये चीजें हमें चेक करना होगा। सिर्फ हमारा outdoor बंद हो रहा है तो वो कंडीशन में सीपी पावर हमारा outdoor में जा रहा है या नहीं जा रहा है। अगर नहीं जा रहा है, पांच दस मिनट के बाद अगर बंद होने के बाद टोटली outdoor इंडोर चल रहा है, तो कंडीशन में इंडोर का सीपी में रिले, सेंसर ये सब चीज चेक करना चाहिए। अगर हमारा सीपी पावर जो है कंटिन्यू जा रहा है, outdoor में जा रहा है और outdoor बंद हो जा रहा है, तो outdoor में क्या बंद हो जा हो सकता रहेगा। अगर सीपी पावर जा रहा है, यानी कि compressor का पावर जो है यहाँ से इंडोर से outdoor में जा रहा है, कम्युनिकेशन पावर जा रहा है, तो उस कंडीशन में हमारा दो के दोनों के साथ में नहीं बंद होगा, या तो फिर हमारा compressor बंद हो जाएगा या फिर कंडेंसर फैन बंद होगा। अगर कंडेंसर फैन पहले बंद हो रहा है तो उसके बाद में compressor अपने आप ही बंद हो जाएगा। क्यों बंद हो जाएगा? क्योंकि कंडेंसर फैन जो रहता है वो कंडेंसेशन क्रिया करता है, गैस को हीट को निकालता है। अगर हमारा कंडेंसर फैन ही बंद हो जाएगा, चल करके जाम रहेगा या फिर वाइंडिंग शॉर्ट रहेगा, कोई भी कारणवश अगर कंडेंसर फैन बंद हो जाता है, वो कंडीशन में क्या होगा, compressor हाई प्रेशर पर जा करके हीट होकर के बंद हो जाएगा। ये हमारा reason होता है। दोनों में से अगर हमें चेक करना होगा, क्योंकि ये जो अगर कंडेंसर फैन मोटर अगर हमारा जाम है तो हमें बाहर से जाके उनके पास हम जब फैन को घुमाएंगे तो मालूम चल जाता है ये मोटर हमारा जाम है, बेयरिंग जाम हो सकता रहेगा, बुश जाम हो सकता रहेगा, उसे हम रिपेयर करेंगे, चेंज करेंगे। अगर इस घूम रहा है, फिर स्मूथली चल रहा है, फिर भी थोड़ा टाइम के बाद बंद हो जा रहा है, तो उसके अंदर जो हमारा कैपेसिटर वीक हो सकता रहेगा। कंडेंसर फैन मोटर जो रहता है उसके अंदर कैपेसिटर लगा रहता है, कैपेसिटर अगर खराब हो गया, वीक हो गया, तो थोड़ा टाइम चलेगा, थोड़ा टाइम चलने के बाद बंद हो जाएगा, स्टार्ट नहीं लेगा, या फिर स्पीड जो है प्रॉपर नहीं हो रहा है, रिवर्स हो रहा है या उल्टा घूम रहा है या सीधा घूम रहा है, और सीधा घूम रहा है स्लो हो सकता रहेगा, स्लो है तभी भी सर problem होगा, क्योंकि स्लो कंडेंसर फैन का स्पीड अगर स्लो रहेगा तो कंडीशन में क्या होगा, जो हीट रहता है गैस का जो गर्म रहता है, हीट एक्सेस रहेगा वो नहीं निकाल पाता, हीटिंग क्रिया नहीं हो पाएगा। तो कंडीशन में compressor गर्म होगा, compressor के ऊपर लोड आकर के, तो उसके लिए तुरंत नहीं होता है, दस पंद्रह मिनट पाँच मिनट टाइम लगता है, उसके बाद ये बंद हो जाता है। ये मेन reason हो जाता है कंडेंसर फैन का स्पीड, कंडेंसर फैन का कैपेसिटर, कंडेंसर फैन का हमारा जो वाइंडिंग रहता है स्टार्टिंग वाइंडिंग उसका वीक होना। इस तरह से चेक करेंगे। अगर वाइंडिंग वीक है तो हम वाइंडिंग चेक करेंगे, कंटिन्यूटी रेजिस्टेंस मीटर चेक करेंगे, problem चल जाएगा, मालूम चल जाएगा हाँ compressor मोटर खराब है। किस तरह से मोटर चेक करते हैं इसका इस पर से दूसरा हमारा वीडियो बना हुआ है, ये आप कहेंगे और भी आगे हम बनाने वाले हैं। हो गया ये हमारा कर compressor जो है टोटली बंद हो जा रहा है। अगर कंडेंसर फैन का problem है इस तरह सॉल्व करेंगे। अगर हमारा सिर्फ कंडेंसर फैन चल रहा है, पांच मिनट चला, ये टोटल हमारा पांच दस मिनट एसी चल रहा है, उसके बाद दस मिनट के बाद compressor बंद हो जा रहा है और कंडेंसर फैन कंटिन्यू चले जा रहा है चले जा रहा है, कूलिंग नहीं हो रहा। कंडेंसर फैन कंटिन्यू चले जा रहा है चले जा रहा है और compressor बंद हो जा रहा है आठ दस मिनट पांच दस मिनट के पंद्रह मिनट के बाद, तो कंडीशन में क्या problem हो सकता रहेगा, सेम वही चेक करेंगे। हमारा जो इसका कैपेसिटर रहता है compressor का, compressor अगर सिंगल फेस है इसमें कैपेसिटर रहेगा, थ्री फेस है तो इसमें कैपेसिटर नहीं रहेगा। तो अगर सिंगल फेस का है जिसका कैपेसिटर जो रहता है ये हमारा वीक हो सकता रहेगा, खराब हो सकता रहेगा, या फिर देखेंगे वो फूक गया रहेगा, फूल जाता है, खराब हुआ तो बाहर सब रख करके समतल जगह पर रखेंगे तो मालूम चलेगा ये सही है या खराब है। इसका स्पेशल वीडियो हमारा दूसरा बना हुआ है किस तरह से कैपेसिटर चेक करते हैं सही या खराब है, ये और भी हम आगे बनाने वाले हैं। यह कैपेसिटर वीक रहेगा तो उसे कैपेसिटर हम चेंज करेंगे, compressor स्टार्ट हो जाएगा, problem सॉल्व हो जाएगा। अगर हमारा compressor स्टार्ट ही नहीं ले रहा है, अगर हम्म की आवाज आ रहा है तो सीधे से आप समझ सकते रहेंगे कैपेसिटर आपका आपका अस्सी परसेंट जो है कैपेसिटर ही खराब हो सकता रहेगा। कैपेसिटर चेंज करेंगे problem सॉल्व हो जाएगा। कैपेसिटर चेंज किए, अगर हम का आवाज फिर भी आ रहा है तो उसका इंटरनली जो वाइंडिंग रहता है स्टार्टिंग वाइंडिंग उसका खराब हो सकता रहेगा, वीक हो सकता रहेगा, शॉर्ट हो सकता रहेगा, जिससे compressor हमारा टेकअप नहीं ले पा रहा है, स्टार्ट नहीं ले पा रहा है। या फिर compressor का अंदर जो मैकेनिकल सिस्टम रहता है वो स्टक हो गया है, जाम हो गया है, तभी भी क्या होगा हमारा compressor स्टार्ट नहीं ले पाएगा, लोड ज्यादा लेगा, हाई एम्पियर लेगा, हाई एम्पियर लेकर के ओवर हीट होकर के ट्रिप कर देता है, बंद हो जाता है कंडेंसर compressor. या फिर compressor जो हमारा थोड़ा टाइम के बाद बंद हो रहा है तो उसके अंदर भी होता है कैपिलरी ट्यूब हो गया, अगर ब्लॉकेज रहेगा, अगर सिस्टम में हमारा कैपिलरी ट्यूब लगा हुआ है वो ब्लॉकेज रहेगा तब इस तरह से problem होगा। या फिर compressor में हमारा जो है लो रेफ्रिजरेंट है यानी गैस कम है, गैस कम रहेगा तभी भी compressor हीटअप होगा, हीट होकर के ट्रिप होगा, बंद होता है। अगर compressor में ऑयल की कमी है तभी problem होगा। ये चीजें हमारा बेसिक रहता है। अगर हमारा दस मिनट के बाद चल करके बंद होता है तो अगर दस मिनट के बाद चल के बंद हो रहा है तो outdoor में अगर सिर्फ compressor ही बंद हो रहा है तो कंडीशन में हम चेक करेंगे कंडेंसर फैन, या फिर कंडेंसर जो है बहुत ज्यादा गंदा हो सकता रहेगा, अगर कंडेंसर कॉइल जो है गंदा है तो सर्विस करेंगे, problem सॉल्व हो जाएगा। गैस का अगर कम रहेगा, लो रहेगा तभी भी थोड़ा टाइम चलने के बाद बंद हो जाता है, ट्रिप कर देगा। या फिर एल पी प्रेशर पे कट ऑफ हो जा रहा है या तो एच पी प्रेशर पे कट ऑफ हो जाता है अगर थ्री फेज का एसी है तो।
तो इस कंडीशन में हम चेक करेंगे, अगर कंडेंसर फैन ही चल रहा है, compressor बंद है, तो उसका compressor कंटिन्यूटी चेक करेंगे, कंटिन्यूटी शो कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर नहीं कर रहा है तो कंडीशन में हमारा compressor compressor खराब हो सकता रहेगा। इस तरह से वन बाय वन चेक करते हैं। तो आशा करता हूँ आपको जरूर इन्फॉर्मेशन मिला है। इस तरह से वीडियो देखने के लिए हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है ऑल नोटिफिकेशन उसको ऑन जरूर करें। ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, क्या अच्छा लगा क्या नहीं लगा और क्या चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं इसका कमेंट में बता सकते रहेंगे। हम आपसे रिक्वेस्ट ही करेंगे, आप वीडियो नए किसी नए लोग पास शेयर कर रहे हैं, जो लोग कोर्सेज कर रहे हैं या फील्ड में आना चाहते हैं। आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.